बिजनौर में 19 मार्च को कजबा हलदोर निवासी नीरज गिरी की रिक्षा में बैट कर हीमपूर दीपा शेत्र के गाउ ठेली गुर्जर निवासी ओमपाल हरदोर से अपने गाउ जा रहा था इस दोरान उसने रिक्षा चालक नीरज से नजदी की बढ़ाई और उसे एक होटल में खाना और शराब पिला कर गाउ के लिए निकल गए गाउ पहुचने से पहले ही सुनसान रास्ते पर ओमपाल ने सुए से नीरज की गरदन पर हमला किया और उसकी हत्या कर दी ओमपाल ने नीरज की लाश के पास अपने भाई का फोटो भतीजे की आईडी और भावी का लौकेट डाल कर फरार हो गया पुलीस ने घटना का खुलासा कर आरोपी को गिरफतार किया अपना जर्म कबूल करते हुए ओमपाल ने बताया कि उसने ये सब अपने भाई और उसके परिवार को फसाने के लिए किया है आरोपी ओमपाल की अपने भाई राम बहादूर से काफी समय से रंजिस चलती आ रही थी और बदला लेने के चलते उसने नीरच की हत्या कर दी